हाई फ्रेंड्स प्रशान्दी साइट तो हमने आज ट्रेड लिया था कैनेरा बैंक एंड मनपूरा फैनांस के उपर तो हमने ये स्ट्रीम में भी शेयर करते हैं उसमें भी शेयर के यदा और प्राइम चैनल पे भी शेयर किया था सो 2022 का यह ओल्मोस्ट लास्ट ट्रेड है और फिर्स ट्रेड जो हमने लिया था यह लिया था मनपूराम फाइनांस के अंदर आप देख सकते हो यह वाला यहां पर अपना टार्गेट जो है पॉइंट फाइव से पेंडिंग था ठीक है पॉइंट फाइव पॉइंट से सो इस ट्रेड था दोस्तों 2022 का एक्विटी के अंदर आप देख सकते हो हमने यहां पर यह कॉस्ट पे एक्जिट किया था मनपूराम फाइनांस का ट्वेंटी फाइंट का कॉंटिटीज लिया था एंड अपना सेकेंड ट्रेड जो था वो केंडरा बैंक में था 12 कॉंटिटीज इसमें 1-2 almost 6 points book के so 7,260 का कुछ profit book के आप देख सकते हैं आप टोटल profit this one right so काफी अच्छा ट्रेड था and इसका पूरा डिटेल अगरा जो है मैंने इसके उपर भी शेर किया था अपने stream के उपर so काफी simple trade था इसने multiple time tested जो resistance था वो ब्रेक किया था यहां पर देख सकते हो ठीक है उसके बाद आज मुमेंटम में था प्यासिव बैंक्स तो इसके वजह से कैनरा बैंक में हमने ब्रेक आउट पे ट्रेड किया था डेहाई जैसे ब्रेक किया था तो यह जो मैंने horizontal line डो करिये उसके उपर जैसे ब्रेक किया ब्रेक करने के अपर से target हीट किया था काफी बढ़िया ट्रेड था overall काफी अच्छा साल गया यह सो आई होप आपका भी अच्छा गया रहेगा 2022 जो भी गलतिया 2022 के अंदर ट्रेडिंग के अंदर हुई रहेगी जिसके वजह से आपको काफी लोगों को इसू होता है वह ट्रेडिंग से वह अगर आप 30 में ना करो तो हो सकता है काफी अच्छा जाया अगला साल ठीक है एंड कुछ भी अगर डाउट साता है दोस्तों मैं मोस्ली एक्विटी ट्रेडिंग करता हूँ यह अपना सीरीज जो है how to grow small account यह फाइल अकाउंट है तो इसको कैसे ग्रो करना है वह एक् आज के लिए बस इतना ही रखते हैं एंड विशिंग यू एव्रीवन एंड हैपी नीव एर ठीक है 2030 आपको सभी को आइडवांस में मुबारक सू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करो नए हो चैनल पर तो सस्क् कर दोब है